Hello students, good morning students. Last video में बेटा हमने पॉलिनोमियल चैप्टर की एक्सरसाइज 1.1 एंड 1.2 स्टार्ट कर, सॉरी 2.1 एंड 2.2 स्टार्ट कर लिया था, जिसमें 2.1 कंप्लीट हो गई थी बट 2.2 का फर्स्ट क्वेश्चन ही हो पाया था। तो <clears throat> इस video में हम लोग उसी एक्सरसाइज के 2.2 के क्वेश्चन नंबर 2 पे चलेंगे, आज करेंगे, हम देखेंगे, ठीक है। तो बच्चों उस एक्सरसाइज पे बढ़ने से पहले आपको एक चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है, एक, एक कंसेप्ट को जानना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको वो कंसेप्ट पता है तो आप सेकंड क्वेश्चन कर पाएंगे, अदरवाइज़ नहीं। लेकिन मैंने फर्स्ट पहली वीडियोस में ये सब कुछ बता रखा है, लेकिन फिर से रिपीट कर देता हूँ मैं। ओके, चलिए देखिए, पॉलिनोमियल निकालने का फॉर्मूला मैं बता देता हूँ आपको। जब आपको कंडीशन दे रखी हो, क्या सम एंड प्रोडक्ट देखा हो आपको क्वेश्चन में, ये बोला हो सम एंड प्रोडक्ट, इस नाम का वर्ड जब भी आ जाएगा क्वेश्चन में तो समझ लेना कि आपको ये फॉर्मूला ही लगाना है जो मैं लिखने जा रहा हूँ अब, ठीक है। देखिए, x square minus alpha plus beta x plus alpha into beta, correct, ठीक है। तो ये आपको इतनी बात समझ में आई, ठीक है। <clears throat> ये जब है जब आपका सम एंड प्रोडक्ट दे रखा हो, then उसके बाद में आपको जब सम एंड प्रोडक्ट ना दे रखा हो, ओनली बोला हो कि जीरोस दे रखे हैं, क्या दे रखे हैं, ओनली जीरोस बोला हो, ठीक है। तो उस समय फॉर्मूला आपका लगेगा ये एक्स माइनस अल्फा और एक्स माइनस बीटा, करेक्ट, ठीक है। ये हमारे दो फॉर्मूले हैं, इन फॉर्मूलों का बेटा ध्यान रखो, ठीक है। और इसी बेस्ड पे हमारे ये क्वेश्चन नंबर टू हो जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। चलिए अब हम लोग बच्चों करते हैं आगे क्वेश्चंस को। ओके, चलो देखो जरा फर्स्ट क्वेश्चन आपका। फर्स्ट क्वेश्चन ये है हमारा कि पहला जो आपका फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो हमारा दे रखा है one comma four my comma one upon four comma minus one. तो जो पहला नंबर है ना वो अल्फा प्लस बीटा दे रखा है, तो इसे हम बोल देंगे वन अपॉन फोर। क्या बोलेंगे, वन अपॉन फोर, क्योंकि पहले यहाँ पे सम की बात की गई है, बाद में प्रोडक्ट की बात की गई है, तो इस वजह से पहला नंबर सम, दूसरा नंबर प्रोडक्ट। तो अल्फा इंटू बीटा कितना है, माइनस का वन, करेक्ट, ठीक है। चलिए हम लोग अब इसका इधर देख लेते हैं साइड में, पॉलिनोमियल्स कैसे फाइंड करेंगे। तो हमें फॉर्मूला ध्यान है, फॉर्मूला क्या कह रहा है कि x square minus alpha plus beta x, तो अल्फा प्लस बीटा कितना है, वन अपॉन फोर, ठीक है, x plus alpha into beta, alpha into beta कितना है भाई, माइनस का वन, यही तो है, ठीक है। तो बस हम इसको आगे कर लेते हैं, x square minus One upon four x minus one, ये हमारा आ गया पॉलिनोमियल, ठीक है। इसमें वन अपॉन फोर जो है आपका वो क्या है, फ्रैक्शन में है। आप चाहे तो इसको फ्रैक्शन में से सॉल्व करके बेटा इसको एलसीएम ले सकते हैं। एलसीएम ले लेंगे ना, क्योंकि यहाँ पे वन है, यहाँ पर भी इसके नीचे वन है और फोर, तो एलसीएम आ जाएगा, ठीक है। तो एलसीएम लेके हम इसको फोर को हटा सकते हैं यहाँ से। देखो कैसे हटाएंगे, के लगाना पड़ेगा आपको फॉर्मूले में, X square minus one upon four x. अब एलसीएम ले लेते हैं, फोर एलसीएम, ठीक है। तो x यहाँ पे हो जाएगा four x square minus x minus one, ठीक है। जो k की वैल्यू है वो कांस्टेंट होती है, तो जितनी वैल्यू आपकी डिनोमिनेटर में होगी यहाँ उतनी ही k की जगह पर रखी जाएगी। तो फोर से फोर कैंसिल, तो आपका जो नया पॉलिनोमियल फाइंड होके क्या आ जाएगा, नया जो पॉलिनोमियल है आपका वो आ जाएगा आपके पास में ये four x square minus x minus four, correct. ये हमारा फर्स्ट का पॉलिनोमियल आ गया, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा, जब भी फ्रैक्शन में वैल्यू बचे तो इस तरीके से आप सॉल्व करेंगे के लगा के, ओके। चलिए हम लोग चलते हैं अब सेकंड क्वेश्चन पे, जल्दी जल्दी चलते हैं अब, ठीक है, थोड़ा स्पीड बढ़ाते हैं। देखिए सेकंड वाले में क्या कह रहा है कि आपको अल्फ़ा प्लस बीटा कितना दिया हुआ है, पहला नंबर अल्फ़ा प्लस बीटा ही होगा इसमें रूट टू, और अल्फ़ा इंटू बीटा कितना है वन अपॉन थ्री, ठीक है। पॉलिनोमियल्स पी एक्स का फॉर्मूला क्या है हमारे पास में, X square minus alpha plus beta कितना है रूट टू, तो root two x plus one upon three, ठीक है। तो ये हमारा पॉलिनोमियल आ गया। अब अब फ्रैक्शन को कैसे हटाना है आपको पता ही है, के लगा के एलसीएम लेते हैं, के की जगह पर रख के थ्री से थ्री कैंसिल, तो डिनोमिनेटर खत्म हो जाएगा, तो इसका आ जाएगा three x square minus three root two plus one, ठीक है। सॉल्व करिएगा, यही आंसर आएगा, देखिए ये आएगा प्लस वन, ठीक है। ये हमारा पॉलिनोमियल फाइंड होगा सेकंड वाले का। थर्ड देखते हैं, थर्ड देखिए क्या कह रहा है, अल्फा प्लस बीटा कितना है इसमें ज़ीरो, और अल्फा इंटू बीटा कितना है रूट फाइव। तो पॉलिनोमियल देख लेते हैं पी एक्स, कितना है भाई, x square minus x square minus alpha plus beta, alpha plus beta कितना है ज़ीरो, तो zero into x plus alpha into beta, तो रूट फाइव, तो वैल्यू आ जाएगी आपकी x square minus zero into x तो ज़ीरो हो जाएगा, तो प्लस की रूट फाइव सॉरी, ठीक है, ये हमारा थर्ड का आंसर हो जाएगा, करेक्ट। समझ में आया आपको थर्ड पार्ट। फोर्थ देखिए, फोर्थ में हमारा अल्फ़ा प्लस बीटा कितना है, अल्फ वन, और अल्फ़ा इंटू बीटा भी वन, करेक्ट। चलिए अब हम देख लेते हैं, X square minus alpha plus beta, alpha plus beta कितना है वन, एक्स प्लस वन, यही आंसर है, सीधा सीधा है इसमें तो, ठीक है, करेक्ट। फॉर्मूले में रखना है सीधे डायरेक्ट उठा के। अब लास्ट के टू पार्ट्स आप, ये आपका होमवर्क है, फिफ्थ और सिक्स्थ आपको खुद करने, ठीक है। तो ये आपको सेकंड क्वेश्चन हो गया, आप I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी, ठीक है। तो ये बच्चों क्लियर हुआ आपको। चलिए अब हम, ये तो हमारा हो गया सेकंड क्वेश्चन, ठीक है। अब हम इसमें थोड़ा सा एक कंसेप्ट की और बात कर लें जो कि नेक्स्ट एक्सरसाइज में आपको काम आने वाला है। देखिए वो क्या कंसेप्ट है, वो है आपका division algorithm. क्या है division algorithm, जिसे हम बोलते हैं डिवीज़न। ये आपने पहले लास्ट क्लास में नाइन्थ में भी पढ़ा है, division algorithm, ठीक है, ये आपने पढ़ा है। division algorithm में क्या होता था भाई, डिविडेंड होता था is equals to divisor into quotient plus remainder, यही तो होता था division algorithm, यही होती है, ठीक है। तो ये चीज़ इस पे बेस्ड हम क्वेश्चन करेंगे जिसमें पॉलिनोमियल से हम पॉलिनोमियल को डिवाइड करेंगे, कुछ क्वेश्चन आएगा कुछ रिमाइंडर आएगा, then इसमें वेरीफाई करने वाले भी होंगे, ठीक है। देखो जरा इसका मैं आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ। देखिए ये मैंने आपको यही बताया ना अभी कि dividend is equals to divisor into quotient plus remainder, ठीक है बेटा। ये आपको आपने नाइन्थ क्लास में भी पढ़ा है, इससे पहले भी पढ़ा हुआ है। इसमें हम लोग ये है, ठीक है, ये इसको हम अप्लाई करते हैं कहाँ पे, ये जो एल्गोरिथम है वो यूक्लिड division algorithm की तरह भी है, चैप्टर वन में हमने पढ़ा है। तो इसमें क्या होता है कि पी एक्स जी एक्स जो होते हैं वो टू पॉलिनोमियल्स होते हैं। क्या होते हैं? टू पॉलिनोमियल्स होते हैं, करेक्ट। पी एक्स और जी एक्स जो होते हैं वो टू पॉलिनोमियल्स होते हैं, ठीक है। दो पॉलिनोमियल होंगे इसमें, ध्यान रखना, <clears throat> कोई नंबर वंबर या वैसे न्यूमेरिकल नहीं चलेगा, ओनली पॉलिनोमियल्स होंगे, ठीक है। और इसमें जी एक्स जो है, एक कंडीशन क्या बता रहा है, g x not equals to zero है, तो हमें क्या करना होगा, क्यू एक्स और मतलब क्वेश्चन और रिमाइंडर हमको फाइंड करना होगा। तो शॉर्ट फॉर्म में पॉलिनोमियल्स की फॉर्म में हम इसे लिख सकते हैं P x is equals to g x into q x plus r x. Okay, तो where r x is equals to zero, degree of r x is less than degree of g x. तो जो डिग्री ऑफ आर एक्स जो होगा वो कम रहेगा हमेशा डिग्री ऑफ जी एक्स। सीधी सी बात है भाई, रिमाइंडर तो कम ही होता है ना आपका, जो पॉलिनोमियल जिससे हम डिवाइड कर रहे हैं उस नंबर से तो हमेशा जो आपका नंबर है, जो रिमाइंडर है, वो उसकी डिग्री तो कम ही आनी है इसमें, ठीक है। तो इसी रिजल्ट को हम लोग बोलते हैं division algorithm for polynomial. I hope को आपको ये चीज़ क्लियर हुई होगी। नेक्स्ट video में हम इसकी एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे, जिस जो कि एक्सरसाइज है 2.3, करेक्ट। तो इसी पे बेस्ड है, division algorithm पे बेस्ड है वो एक्सरसाइज। तो आप लोग को ये I hope समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए, और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो बेटा इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें, जिससे कि उनको भी कुछ बेनिफिट मिल पाए। ओके।